प्रश्न छः, यदि कोई व्यापारी एक टेलीविज़न बीस हज़ार तीन सौ रुपया में बेचता है तो उसे बारह प्रतिशत लाभ होता है, बताएं उस टेलीविज़न का क्रय मूल्य क्या है। तो टेलीविज़न का विक्रय मूल्य यहाँ पे दिया हुआ है, तो लिखेंगे विक्रय मूल्य। विक्रय मूल्य बराबर दिया हुआ है बीस हज़ार तीन सौ रुपया, बीस हज़ार तीन सौ रुपया, यानी टेलीविज़न जो है बीस हज़ार तीन सौ रुपया में बेचता है। तो बेचने का मूल्य को क्या कहते हैं? विक्रय मूल्य। तो विक्रय मूल्य दिया हुआ है बीस हज़ार तीन सौ रुपया और लाभ प्रतिशत कितना दिया हुआ है, तो लिखेंगे लाभ प्रतिशत बराबर दिया हुआ है बारह प्रतिशत, यानी टेलीविज़न को बेचने पर बारह प्रतिशत का लाभ होता है। तो लाभ प्रतिशत दिया हुआ है बारह प्रतिशत। क्या निकालना है हमें? टेलीविज़न का क्रय मूल्य निकालना है। क्रय मूल्य मतलब हो गया टेलीविज़न कितना में खरीदा गया था, क्योंकि टेलीविज़न बीस हज़ार तीन सौ में बेचा गया है, ये तो दिया हुआ है, और कितना में खरीदा गया था ये हमें हमसे पूछ रहा है, यानी क्रय मूल्य ज्ञात करना है। तो क्रय मूल्य बराबर होता है क्रय मूल्य बराबर सौ बटा सौ जोड़ लाभ प्रतिशत गुना विक्रय मूल्य। तो क्रय मूल्य बराबर क्या होता है सूत्र? सौ बटा सौ जोड़ लाभ प्रतिशत गुना विक्रय मूल्य। यानी जब विक्रय मूल्य और लाभ प्रतिशत दिया हो तो हम सूत्र क्या लगाएंगे? क्रय मूल्य बराबर सौ बटा सौ जोड़ लाभ प्रतिशत गुना विक्रय मूल्य। तो इस सूत्र को याद कर लेना है। तो अब हम लिखेंगे यहाँ पे सौ बटा सौ जोड़ लाभ प्रतिशत कितना है, बारह प्रतिशत, तो लाभ प्रतिशत के जगह पे बारह लिख देंगे। सौ जोड़ बारह गुना विक्रय मूल्य, तो विक्रय मूल्य कितना है, बीस हज़ार तीन सौ रुपया। विक्रय मूल्य बीस हज़ार तीन सौ रुपया है, तो लिख देंगे यहाँ पे बीस हज़ार तीन सौ विक्रय मूल्य के जगह पे। इस तरह हम सूत्र का प्रयोग करेंगे। अब हो जाएगा सौ बटा सौ जोड़ बारह कितना हो गया, एक सौ बारह। सौ और बारह को जोड़ेंगे तो एक सौ बारह हो जाएगा, गुना बीस हज़ार तीन सौ, तो सौ बटा एक सौ बारह गुना बीस हज़ार तीन सौ। चार से काटेंगे इसको, तो चार से ये दोनों कट रहा है, देखिए सौ भी पच्चीस चौक सौ, और चार से ये भी कट रहा है, यानी चार दूना आठ, तीन इधर गया तो बत्तीस हो गया, यानी चार अठी बत्तीस, अट्ठाईस बार में चार से कट रहा है, और सौ जो है पच्चीस बार में कट रहा है, पच्चीस चौक सौ। अब बीस हज़ार तीन सौ और अट्ठाईस सात से कट रहा है, देखिए सात दूना चौदह, छः इधर जाएगा तो तिरसठ हो जाएगा, सतनामा तिरसठ, यानी सात से ये कट रहा है और सात चौक अट्ठाईस, तो सात से काट लेंगे। ऐसे तो दो से भी कट रहा है और चार से भी कटेगा, ठीक है, तो दो से भी काट सकते हैं दोनों को, या चार से भी काट सकते हैं, या सात से भी काट सकते हैं। तो जो बड़ा संख्या है उससे काटेंगे तो जल्दी कटेगा, ठीक है। तो सात से काट लेते हैं, सात चौक अट्ठाईस, सात दूना चौदह, छः इधर गया, चौदह छः बीस होता है तो छः इधर जाएगा तिरसठ हो गया, यानी सतनामा तिरसठ, दो शून्य है, कितना आ गया दो हज़ार नौ सौ। अब चार से इसको हम काट देंगे दो हज़ार नौ सौ को, चार से देखिए कट रहा है, चार सते अट्ठाईस, एक इधर गया तो दस हो गया, यानी चार दूना आठ लगाएंगे, दो इधर गया तो बीस हो गया, चार पचे बीस, यानी चार से दो हज़ार नौ सौ कितना बार में कट गया, सात सौ पच्चीस बार में। तो क्या बचा यहाँ पे, पच्चीस गुना सात सौ पच्चीस, पच्चीस गुना सात सौ पच्चीस, तो इसको गुना कर लेते हैं, तो देखिए 725 गुना 25, इसको गुना करने पे कितना आ जाएगा, पच पचे पच्चीस, पाँच दूना दस, दो बारह, सात पचे पैंतीस, एक छत्तीस, पाँच दूना दस, दो दूना चार, एक पाँच, सात दूना चौदह, पाँच दो छः पाँच ग्यारह, चार तीन सात एक आठ एक, कितना आ गया अठारह हज़ार एक सौ पच्चीस। तो इसका उत्तर हम लिख देंगे, यानी पच्चीस गुना सात सौ पच्चीस कितना आ गया अठारह हज़ार एक सौ पच्चीस रुपया। तो क्रय मूल्य कितना हो गया अठारह हज़ार एक सौ पच्चीस रुपया। तो टेलीविज़न का क्रय मूल्य यानी टेलीविज़न अठारह हज़ार एक सौ पच्चीस रुपया में खरीदा गया था और बेचा गया है कितना में, बीस हज़ार तीन सौ रुपया में। प्रश्न सात, एक सोफा सेट दस प्रतिशत, माफ कीजिए, एक सोफा सेट दस प्रतिशत घाटा सहकर आठ हज़ार एक सौ रुपया में बेचा गया, उसे कितने रुपये में बेचा जाए कि दस प्रतिशत लाभ हो। तो कह रहा है एक सोफा सेट दस प्रतिशत घाटा सहकर, यानी घाटा सहकर मतलब हानि हो रहा है, यहाँ पे घाटा हो रहा है यानी हानि हो रहा है, तो हानि प्रतिशत कितना दिया हुआ है, हानि प्रतिशत बराबर दस प्रतिशत, कॉमा हानि प्रतिशत कितना हो रहा है दस प्रतिशत। तो एक सोफा सेट दस प्रतिशत घाटा सहकर आठ हज़ार एक सौ रुपया में बेचा गया। बेचा गया का मतलब है विक्रय मूल्य, यानी बेचने का मूल्य को क्या कहते हैं, विक्रय मूल्य। तो विक्रय मूल्य दिया हुआ है, विक्रय मूल्य बराबर है आठ हज़ार एक सौ रुपया।
विक्रय मूल्य बराबर आठ हज़ार एक सौ रुपया। अब कह रहा है उसे कितने रुपये में बेचा जाए कि दस प्रतिशत लाभ हो। तो पहले हम क्या करेंगे, हानि प्रतिशत दिया हुआ है, विक्रय मूल्य दिया हुआ है, तो हम क्रय मूल्य ज्ञात कर लेंगे ये दोनों से। ठीक है, हानि प्रतिशत और विक्रय मूल्य से हम पहले क्रय मूल्य ज्ञात करेंगे, यानी सोफा सेट का क्रय मूल्य, सोफा सेट कितना में खरीदा गया था ये हम पहले ज्ञात कर लेंगे। तो लिखेंगे क्रय मूल्य, यानी सोफा का खरीदने का मूल्य कितना था ये हम पहले ज्ञात करेंगे। तो क्रय मूल्य बराबर होता है सौ बटा सौ माइनस हानि प्रतिशत, सौ बटा सौ माइनस हानि प्रतिशत गुना विक्रय मूल्य। तो जब हानि प्रतिशत और विक्रय मूल्य दिया हो तो क्रय मूल्य आसानी से ज्ञात कर लेंगे इस सूत्र के माध्यम से। तो क्रय मूल्य बराबर क्या होता है, सौ बटा सौ माइनस हानि प्रतिशत गुना विक्रय मूल्य, यानी हानि प्रतिशत के जगह पे दस रखेंगे और विक्रय मूल्य के जगह पे क्या रखेंगे, आठ हज़ार एक सौ। तो सौ बटा सौ माइनस हानि प्रतिशत, हानि प्रतिशत कितना है दस, तो हम यहाँ पे हानि प्रतिशत के जगह पे दस लिख लेंगे गुना विक्रय मूल्य, विक्रय मूल्य कितना है आठ हज़ार एक सौ, तो विक्रय मूल्य के जगह पे लिख लेंगे आठ हज़ार एक सौ। तो हो जाएगा सौ बटा सौ माइनस दस, सौ में से दस घटाएंगे तो कितना आएगा नब्बे, तो सौ बटा नब्बे गुना आठ हज़ार एक सौ, सौ बटा नब्बे गुना आठ हज़ार एक सौ।
एक शून्य से एक शून्य काट देंगे, ठीक है, एक शून्य से एक शून्य कट गया। अब नौ नौ इक्यासी होता है तो नौ से आठ सौ दस को काट देंगे, नौ नौ इक्यासी और एक शून्य यानी नब्बे बार में कट जाएगा आठ सौ दस। देखिए एक शून्य से एक शून्य हम पहले काट दिए तो कितना बच गया आठ सौ दस। अब आठ सौ दस को नौ से काटे हैं तो नौ नौ इक्यासी और एक शून्य है तो एक शून्य दे देंगे, क्योंकि एक शून्य तो हम काट चुके हैं पहले, ठीक है। तो नब्बे से आठ हज़ार एक सौ कितना बार में कट गया, नब्बे बार में। अब सौ गुना नब्बे कितना हो जाएगा, नौ हज़ार। तो क्रय मूल्य कितना आ गया, नौ हज़ार रुपया। देखिए क्रय मूल्य हम ज्ञात कर रहे थे, क्रय मूल्य कितना आ गया, नौ हज़ार रुपया। अब कह रहा है उसे कितने रुपये में बेचा जाए कि दस प्रतिशत लाभ हो। तो लिखेंगे यहाँ पे अतः क्रय मूल्य बराबर कितना आ गया, नौ हज़ार रुपया। क्रय मूल्य कितना आ गया, नौ हज़ार रुपया। इसका मतलब हुआ कि सोफ़ा सेट नौ हज़ार रुपया में खरीदा गया था। सोफ़ा सेट जो है नौ हज़ार रुपया में खरीदा गया था। क्रय मूल्य मतलब क्या होता है, खरीदने का मूल्य। तो क्रय मूल्य हम ज्ञात कर चुके हैं। अब कह रहा है उसे कितने रुपये में बेचा जाए कि दस प्रतिशत लाभ हो, यानी लाभ प्रतिशत कितना दिया हुआ है, लाभ प्रतिशत बराबर दिया हुआ है दस प्रतिशत। लाभ प्रतिशत बराबर दस प्रतिशत दिया हुआ है और क्रय मूल्य आ गया है नौ हज़ार रुपया। तो कह रहा है कितने रुपया में बेचा जाए, यानी विक्रय मूल्य निकालना है। बेचने का मूल्य को क्या कहते हैं, विक्रय मूल्य। तो कितने रुपये में बेचा जाए यानी विक्रय मूल्य अब हम ज्ञात कर लेंगे। तो कितना रुपया में सोफ़ा सेट को बेचें कि दस प्रतिशत लाभ हो, क्योंकि सोफ़ा सेट नौ हज़ार रुपया में ख़रीदा गया है और दस प्रतिशत लाभ हमें चाहिए। तो लाभ प्रतिशत दस प्रतिशत दिया हुआ है। अब हम विक्रय मूल्य निकाल लेंगे।
तो विक्रय मूल्य बराबर होता है सौ सौ जोड़ लाभ प्रतिशत बटा सौ गुना क्रय मूल्य। तो जब क्रय मूल्य और लाभ प्रतिशत दिया हो तो इस सूत्र के सहायता से हम विक्रय मूल्य ज्ञात कर लेंगे। तो सौ जोड़ लाभ प्रतिशत कितना है, दस प्रतिशत, यानी लाभ प्रतिशत के जगह पे दस रखेंगे बटा सौ गुना क्रय मूल्य। क्रय मूल्य कितना है, नौ हजार रुपया। क्रय मूल्य कितना है, नौ हजार रुपया। तो सौ जोड़ दस, लाभ प्रतिशत के जगह पे दस लिख लेंगे, यानी लाभ प्रतिशत कितना है, दस प्रतिशत, और क्रय मूल्य नौ हजार रुपया। तो इस तरह हम इस सूत्र पे बैठा लेंगे ये सब। अब सौ जोड़ दस कितना हो जाएगा, एक सौ दस बटा सौ गुना नौ हजार। दो शून्य से दो शून्य कट गया, यानी सौ से नौ हजार नब्बे बार में कट जाएगा। देखिए दो शून्य से दो शून्य कट गया, कितना बचा नब्बे। तो एक सौ दस गुना नब्बे कितना आ जाएगा, तो ग्यारह नम ग्यारह को नौ से गुना करेंगे तो निन्यानवे, एक शून्य यहाँ पे है, एक शून्य यहाँ है, यानी दो शून्य दे देंगे तो कितना आ गया, नौ हजार नौ सौ रुपया, नौ हजार नौ सौ रुपया। तो दस प्रतिशत लाभ कमाने के लिए सोफा सेट को नौ हजार नौ सौ रुपया में बेचना होगा, क्योंकि विक्रय मूल्य कितना आ गया है, नौ हजार नौ सौ रुपया।